हेलो प्यारे बच्चो देखिए ये है आपकी गणित की कार्य पत्रक संख्या 6 जो आज आपको 13 अक्तूबर 2020 को करनी है वेटा आप सभी बच्चे अपना नाम लिखेंगे अपने कक्षा ध्यापत का नाम लिखेंगे अपना रोल लंबर और सुडेंट आईडी जरूर लिखेंगे आज अब आपकी वरक्षीट है वो किस पर आधारित है रिखाएं और पूण हम आज रिखाओं और पूण के बारे में पढ़ेंगे तो सबसे पहले देखिए स्मांड कीजिए जो हमने पहले पढ़ा है बिंदू क्या है ये बिंदू ए बिंदू की कोई माप नहीं है केवल एक स्थिती है केवल आपको एक स्थिती बताई जाते है कि ये जो बिंदू है ये कहां पर है इसका कोई measurement इसको कोई माप नहीं होता बिटा कि वो कितने centimeter रखा है कितना बड़ा कितना छोटा है अब हमने उसके बाद देखे रेखा रेखा के भी निश्चित माप नहीं है क्यों क्योंकि ये देखे इसको तीर से दिखाया जाता है और दोनों तरफ ही आगे बढ़ सकती है तो इसलिए इसकी भी कोई माप नहीं हो सकती इसको दोनों ही और से दोनों दिशाओं में बिंदू का समूह जिसे दोनों दिशाओं में बढ़ाया जा सकता है दो अक्ष्रों या एक छोटे अक्षर से दिखाया जाता है देखिए दो बड़े अक्ष्रों से दिखाएंगे तो यह x y हमने दिखाया इस तरह से और छोटे से एक से दिखाया जा सकता है लेकिन उसके उपर आप यह बनाना नहीं भूलेंगे यह जो दोनों तरफ तीर वाली लाइन आपको बड़ा बड़ा बना के दिखा रही हूं लेकिन आपको तो छोटा बनाना है कॉपी में अब यह देखिए रेखा खंड अब हमने रेखा का खंड रेखा का एक टुपड़ा रेखा खंड तो देखिए लग किसी रेखा का एक टुपड़ा जिसके दो अंत बिंदू हो इस पूरी बड़ी रेखा में हमने यहां दो बिंदू से यह रेखा खंड ले लिया तो यह अग कि बिटा उसके बाद है हमारा रेखाखण को अंग्रेजी के बड़े अक्षो द्वारा दर्शाया जाता है और रेखाखण अगर आपने ए भी लिखा तो उसके उपर आप ये लाइन डालेंगे तीर केवल रेखा वे दिखता है यहां पर एक सीधी लाइन सीधी रेखा उपर आप बनाएंगे आप इसका नाम P Q दे सकते हैं RS भी दे सकते हैं जो आपको अच्छा लगे वो दे सकते हैं अब दीखिए अगला है किरन तो किरन क्या होती है आप यार्प कि ये सूरज की किर्णे तो सूरज की किर्णे कैसे सूरज से शुरू होकर धर्ती तक आती है इसी तरह से किरण का एक हिस्सा किरण रेखा का एक हिस्सा जिसका एक अंत बिंदू नामत है प्रारंबिक बिंदू होता है प्रारंब जहां से वो होती है वो बिंदू होता है और अन्य बिंदू को अपरिमित रूप से बढ़ाते हैं अपरिमित रूप से मतला पिटा कितना भी आगे तक बढ़ा सकते हैं किरन को ओपी संकेत से दिखाया जाता है तो किरन को कैसे दिखाएंगे देखिए ओपी है तो ओपी इस तरह से यह किरन ओ पी है यानि ओ कि ओ उसका प्रारंबिक बिंदू है जहां से शुरू हो रही है और आगे क्यूंकि पी बिंदू पर यागे बढ़ा ही जा सकती है तो पी बिंदू पर इसको इस तरह से तीर बनाया जाता है पी की तरफ अब देखिए एक बिंदू से कितनी किरने गुजर सकती हैं आप देखिए सूरज की किरने सूरज से शुरू हुई और कहा धरती तक आ रही हैं तो कहीं तक भी आगे तक जा सकती है तो ये तो इसका हो गया प्रारंग्मिक बिंदू सूर्य प्रारंमिंग भिंदू और उसकी रहे आगे तक बढ़ती चली जारी है यë आपका विंदू को याद आप किरन को इस तरह से याद रख सकते हैं अब एक विंदू से कितनी किरने हम ले सकते हैं तो देखें एक विंदू अगर हम लेते हैं उसकी आप जितनी चाहें उतने किरने एक बिंदू से गुजार सकते हैं ये सबी क्या हैं ये किरने हैं और एक ही बिंदू से आ रही हैं और और जितनी भी चाहेंगे आप इसके अंदर से और भी बना सकते हैं इसनली यह और सीमित है। इसके बाद देखिए बटा इसके बाद हम पढ़ रहे हैं कोंड। अब दो किर्णों से मिलने से क्या बन जाता है कोंड। आप देखिए, एक कोंड दो किर्णों अत्वा रेखाओं। अत्वा ज्रेखा खंडू के मिलने से बनता है। उभेनिष्ट बिंदू, शीर्ष बिंदू कहलाता है, जिस बिंदू से दोनों स्टार्ट हुई, जिस बिंदू से दोनों किरने एक साथ जुड़ती हुई आगे बड़ी, उस बिंदू को ही हम क्या कहते हैं, शीर्ष बिंदू, यानि कि वर्टेक्स, इंग्लिश में आप वर वर्टेक्स है, इसका शीर्ज बिंदु है, नहीं तो इसका नाम कैसे शुरू करेंगे, आप P से शुरू करेंगे O, और फिर उसके बाद Q, तो इसको लिखेंगे P O Q, और ऐसा भी हो सकता है कि आप इसका नाम Q से शुरू करते हुए, फिर आप पी की और जा रहे हैं तो इसका नाम हो जाएगा Q, O, P दोनों ही ठीक हैं और कोण ओ भी लिख सकते हैं इसको अब देखिए क्या एक सरल रेखा कोण हो सकती है बिल्कुल एक सरल रेखा कोण हो सकती है कि अगर एक किरन इस और जा रही है और एक किरन उसी की विपरी दिशा में जा रही है तो ये क्या है ये इनका उभे निष्ट बिंदू है ये इनका शीष बिंदू है और आप अगे पढ़ेंगे कि ये जो होता है ये हमारा 180 डिगरी का होता है रैकिक यूगम बना रहा है ये तो आप देखिए तो इसका उत्तर क्या आ जाएगा हाँ एक सरल रेखा कौन हो सकता है आप देखिए पूरक कौन और संपूरक तो बिटा पूरक और संपूरक क्या है पूरक जब दो कौन एक साथ हो और उनका माप उनका योग उनको प्लस करके कौन A जमा कौन B अगर जमा कर यह इन दोनों का योग 180 degree है तो वो संफूरक है तो इस तरह से आपको याद करना है पूरक कर सुछा जा सकता है कि एक खूर्त को दिया जाएगा और कहा करके बताइए कि दूसरा कोन कितना होगा सम पूरत है एक कों 210 डिगरी है दूसरा कोन दो improving कितने डिगरी का है अब देखिये आसन कौन तो आसन कौन क्या होता है बिटा लगा लिया इनिश्च भुजा होती है यानि कि आपका एक common आपका उसमें जो वर्टेक्स है वो common है जो आपका शीर्ष भिंदू है वो common है और उसके साथ साथ आपकी एक जो किरन है वो भी common है कौन PQR और ROQ कौन PQR और ROQ आसन युगम है आसन युगम है मतलब एक साथ है यह दोनों आप देखें इसके बाद इसमें क्या क्या चीजें है इसमें उभेनिष्ट गुजा है OR हमारी जो गुजा OR है वो उभेनिष्ट है वो common है दोनों में उभेनिष्ट मतलब बिटा है उभेनिष्ट वर्ड याद ना रहे तो उभेनिष्ट का ही मतलब होता है common आपको common वर्ड याद रखने में easy हो तो नहीं दोनों में ह이나ी नहीं है व कौन्सी ये इसोन के लिए अलग है और यह और ओपी इसकोन के लुए अलग है अब दिखिये रहां जाव से जोड़ा रहा जिर एक जोड़ा यक मतलब थे जोड़ा ऐसे आसन कोड़ों का युग्म होता है जिन्ती वुजाएं जो उभेनस्ट नहीं है विपरीद दिशा में किरने होती है यहाँ पर क्या है यहाँ पर जो किरने है वो विपरीद दिशा में है जो दो उभेनस्ट नहीं है एक तो यहाँ पर आएगी जो उभेनस्ट होगी लेकिन यह अहां पर जो यह विप्रेजिद दिशामें में तभी सीधि रखा स्क्राइब और आसे कोणों पा यूग है जिसमें एक विभेनिशन एक इस में इदर जा oneokee की उल्टी डारेक्शन में जा रही है और इन दोनों का जो योग होता है आप आगे चलके पढ़ेंगे बिटा जब ये जो दो ऊपर ये जो दोर कोण है इन दोनों का योग आप 180 डिगरी होता है इसको स्ट्रेट आंगल भी बोलते हैं अब देखिए हमारे आज के प्रश्ण जो हमें करने हैं तो आज के प्रश्णों में आप सबसे पहले देखिए बिटा निम्लिखित कोणों के नाम पहचान कर संकेत से दिखाओ निम्लिखित कोणों के नाम पहचानने हैं आप नाम इनके बताएंगे और यहां पर आप इनके नाम जब आप इनका इस तरह से इनको A, O, B, C, O, D, P, O, Q, R इस तरह से पहले आप सिंबल देंगे उसके बाद इनके नाम बताएंगे अगर मैं इसको बताना चाहूं तो एंगल O, B, A, O, B क्या है? 50 डिगरी का है एंगल B, O, D जो है वो 130 डिगरी का है तो इस तरह से और इसके अलावा आप देखिए कि आपको यहाँ पर बिटा इनका नाम देंगे तो यह कैसे कौन है? यह हमारा कौन सा कौन है? यह रैखिक यूगम है और रैखिक यूगम का आप नाम बताके उसके साथ साथ आप बताएंगे कि यह रैखिक यूगमे कौन कौन सा अंगल है तो रैखिक यूग्मे यहाँ पर देखिए यह अगर हमने नाम दिया P, O, Q, R सबसे पहले यह कैसा है यह रैखिक यूग्म है और रैखिक यूग्म के साथ साथ आपको भी बताना है कि इसमें कौन कौन सा है तो एंगल P, O, Q और एंगल Q, O, R यह एक रैखिक यूग्म है अब इस तरह से अगला अगर आप देखें तो यहाँ पर क्या होगा अगला देखिए अगले को आप नाम दे दिजिए M, O, N, P तो आप देखिए जो आपका एंगल M, O, N है और एंगल N, O, P है यह दोनों क्या है? आसन कौन है यह कौन से बोन है बिटा? आसन कौन है इसी तरह से आप यहाँ पर भी नाम देंगे और वो आसन कौन है यह भी आपके आसन कौन का ही एक एक एक्जामपल है फिर आप बिटा देखिए उसके बाद आपको यहाँ पर बताना है कि कौन एक और दो क्या यह आसन कौन है बिटा आसन कौन में जो शीर्ष है यह दोनों का उभे निष्ट होना चीए कौमन होना चीए आपकी यह किरन तो कौमन है उभे निष्ट है लेकिन शीर्ष अलग लग है अंगल जो है इन दोनों का शीर्ष अलग लग है तो इसलिए ये नहीं है ये आसनकोंड नहीं है इसके बाद आपको अपने आसपास की वस्तु हमें कोणों के उधारन बताने हैं जो कि हो सकता है हवारी घड़ी घरवाज़ा खीड़की आपका पैंसिल बॉक्स इस तरह से आप कुछ भी जो आप एक्जाम्बल देना चाहें जिसमें आप एंगल देखते हैं जिसमें दो चीज़ें इस तरह से खुलती और बंद होती है कोई भी आपके अलमारी है घर में जो अलमारी होती है उसका दरवाज़ा भी आप देखेंगे तो एक जगा पे वो दोनों जुड़े हुए हैं वो उनका शीष बिंदू है जहां वो जुड़े में है और उसके बाद वो दो किरने हैं जो आपको ब कोड़ी का पालन जरूर करना है आप सब अच्छे बहुत समझदार हैं और आशा करती हूं कि अच्छे से अपनी पढ़ाई भी कर रहे हैं आनंद भी ले रहे हैं साथ ही साथ इन सब बातों का ध्यान रख रहे हैं और हम जल्दी ही मिलेंगे जब हम इन सब चीजों से बाहा हम इन सब चाह।